नमस्ते। आज कुछ भी कहने के पहले दो सच्ची घटनाएं जो हाल ही में घटी हैं। एक मामला कोलकाता का है तो दूसरा इंदौर का। दोनों में समानता यह है कि 10वीं में कम नंबर या फेल होने की वजह से दो किशोर उम्र बच्चियां इसलिए घर से भाग निकलीं कि मम्मी-पापा डांटेंगे। पहले कोलकाता की घटना। बच्ची घर से अपनी छोटी बहन के साथ निकली रिजल्ट देखने। वहां पहुंची तो रिजल्ट उसके पक्ष में नहीं था। मम्मी-पापा की अपेक्षा के अनुरूप नहीं था रिजल्ट, तो बच्ची साइबर कैफे से निकली और बहन के साथ घर न जाकर कहीं और दूर चली गई। जब वो घर नहीं लौटी तो parents परेशान हुए। बेटी को का फोन नॉट रीचेबल हो गया। घबराए पिता ने अनहोनी की आशंका में पुलिस में रिपोर्ट दर्ज कराई। पुलिस को मेट्रो स्टेशन के पास स्कूटी मिल गई। इस बीच पिता के फोन पर अपहरण और दोनों बेटियों की सुरक्षित वापसी को 1 करोड़ रुपए देने का संदेश मिला। खैर, पुलिस ने दोनों बच्चियों को सुरक्षित बरामद कर लिया। पता चला कि parents की डांट की वजह से बच्ची ने अपहरण और फिरौती का झूठा ड्रामा रच दिया। लगभग ऐसी ही घटना इंदौर से सामने आई है। बेटी घर से कॉलेज बोलकर निकली और देर शाम तक घर नहीं पहुंची। तलाश शुरू हुई तो कॉलेज के टीचर ने बताया कि शाम 6 बजे के आसपास उसे गणपति चौराहे पर उन्होंने उतारा था। इसके बाद अचानक नाबालिग युवती का उसके एक दोस्त के पास फोन कॉल आता है, जिसमें वह बचा लेने की बात कहती है और फौरन फोन कट जाता है। युवती का दोस्त उनके parents के पास जाता है। मामला पुलिस की जानकारी में आता है। जांच शुरू होती है। तब तक युवती एक अलग नंबर से पिता को फोन कर धर्मपुरी के पास खेत में पड़े होने की जानकारी देती है। पिता मौके पर पहुंचते हैं और उसे थाने लाया जाता है। सख्ती से पूछताछ में पता चला कि वह परीक्षा में फेल हो गई है। parents की फटकार से बचने को उसने अपहरण की झूठी कहानी रच दी। स्वाभाविक है कि दोनों ही बेटियों को अपने parents पर इतना भरोसा नहीं था कि वे अपनी असफलता की जानकारी देंगी तो भी वे डांट फटकार तो लगाएंगे, लेकिन फिर आगे मेहनत करने को प्रेरित करेंगे। सच यही है कि ज़्यादातर parents फेल या कम नंबर की सूचना पाने के बाद अपनी औलाद पर बिफर जाते हैं। यहाँ तक गलत भी नहीं है। आखिर बच्चे ही उनकी उम्मीद हैं, उन्हीं की आंखों से parents भी सपने देखते हैं। पेट काट कर भी फीस भरी जाती है, कॉपी किताब अरेंज किया जाता है, उम्मीद टूटती है तो तकलीफ स्वाभाविक है। बट यहाँ विचारणीय बिंदु यह है कि हम अपने बच्चों को सफलता का स्वाद चखने को तो प्रेरित करते हैं, लेकिन असफलता का स्वाद उन्हें कौन चखाएगा? बस यही वह सवाल है जो मैं आपसे पूछना चाहता हूं और जवाब भी देना चाहता हूं। हमें अपने बच्चों को असफलता के लिए भी तैयार करना होगा, यह जिम्मेदारी भी हमारी ही है। अगर इन दोनों बच्चियों को यह पता होता कि उनकी असफलता में भी parents डांट फटकार के बावजूद उनके साथ हैं, तो शायद अपहरण या फिरौती जैसा ड्रामा दोनों ही नहीं करती।
जितनी मासूमियत से इन्होंने अपहरण की सूचना दे दी, दोनों को पता भी नहीं होगा कि अकेले मोबाइल फोन के सहारे पुलिस असलियत जान लेगी। छोटे-छोटे शहरों में भी जगह-जगह सीसीटीवी का जाल है। बनावटी अपराध अब मुश्किल ही नहीं, नामुमकिन सा है। फिर भी दोनों ही बच्चियों से यह गलती हुई, parents की जान आफत में पड़ी। समय आ गया है कि रिजल्ट सीजन आते ही parents भी सतर्क हो जाएं। जब वे अपने बच्चों को बड़ी-बड़ी सफलताओं के किस्से बताते हैं तो कभी असफलताओं के स्वाद चखने को भी इंस्पायर करें। ध्यान रहे, स्कूल कॉलेज में नंबर मायने रखते हैं, लेकिन जिंदगी ज़्यादा कीमती है। नंबर तो फिर मिल जाएंगे, लेकिन यही बच्चियां किसी आपराधिक गिरोह के हाथ वाकई लग जाती तो क्या parents खुद को माफ कर पाते? नहीं, कभी नहीं। समय आ गया है कि parents बच्चों से कहें कि बेटा तुम अपना बेस्ट दो, मतलब खूब पढ़ो, अच्छी तैयारी करो, मन से एग्जाम दो, रिजल्ट की चिंता छोड़ दो, वह जो भी होगा हम सब मिलकर तय कर लेंगे। हमें बताना होगा कि किसी भी परीक्षा में नंबर सिर्फ नंबर है, जिंदगी नहीं। भरोसा करिए, जब बच्चों को यह भरोसा हो जाएगा कि हमारे parents हर हाल में हमारे साथ हैं तो रिजल्ट भी बढ़िया आएगा और ऐसे हादसों से तो कतई दो चार नहीं होना पड़ेगा। एक बार अपने लाडले या लाडली पर भरोसा करके तो देखिए, निराश नहीं होंगे। और हाँ, ये भरोसा एक दिन में नहीं आएगा, रोज कुछ समय उनके साथ बिताएं, देखिए कैसे आपकी दुनिया खूबसूरत हो जाएगी। जय हिंद।